Dear student, E one coaching centre YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि भाई इंडिया के अंदर गवर्नेंस कैसे होती है, भारत की सरकार कैसे काम करती है और जो हमारे डेमोक्रेसी के पिलर्स हैं, लेजिस्लेटिव जो कानून बनाते हैं, executive जो कानून को लागू करते हैं और judiciary जो देखती है कि कहीं पर संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन तो नहीं हो रहा, ये आपस में कैसे तालमेल करते हैं, कैसे लोगों को चुना जाता है। तो इस video के अंदर आपको ये सब कुछ जानने को मिलेगा। और चाहे आप स्टूडेंट हो या ना हो, अगर इंडिया के नागरिक हैं, सिटीजन हैं, तो आपके लिए video अच्छी रहेगी। और अगर स्टूडेंट है तो आपकी Indian Polity के अंदर डेफिनेटली काफी क्लैरिटी लेके आने वाली है ये video. तो भाई आगे बढ़ते हैं, लेकिन video को स्टार्ट करने से पहले दो जरूरी बातें मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद बेल आइकन दबाइएगा ताकि कोई भी video मैं डालूं तो आपको उसके बारे में पता चल जाए, यूट्यूब नोटिफाई कर दे। और मेरे द्वारा बनाई गई सारी वीडियोस और स्टडी मटेरियल को एक जगह पर एक स्ट्रक्चर में एसेस करने के लिए Android app को डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में है। तो अब स्टार्ट करते हैं video. तो यार हमारी डेमोक्रेसी यानी कि प्रजातंत्र, उसके तीन पिलर हैं, मतलब उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। Legislature जो कि कानून बनाएंगे, कानून को बनाएंगे, executive जो कानून को लागू करेंगे, और judiciary जो ये देखेंगे कि कहीं पर भी हमारे संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन, उसके खिलाफ तो कोई नहीं जा रहा, किसी को एक्सप्लॉइट तो नहीं किया जा रहा बिना वजह। तो यूनियन लेवल यानी कि सेंटर गवर्नमेंट, सेंटर के स्तर पर, और स्टेट लेवल मतलब कि राज्य के स्तर पर जो हमारी डेमोक्रेसी है, जो हमारी गवर्नेंस का सिस्टम है, वो तीन हिस्सों में बटा हुआ है। लेजिस्लेटिव अलग अलग है, अलग अलग है यूनियन एंड स्टेट के, executive भी अलग अलग हैं, और जो judiciary है वो इंटीग्रेटेड है, मतलब कि मिला हुआ है, सेंटर और स्टेट का अलग अलग नहीं है, और इन दोनों से इंडिपेंडेंट है, ठीक है, इनमें से कोई भी उसको दबा नहीं सकता, लेजिस्लेटिव और executive में से, ठीक है। और हाँ, यूनियन के पास ज्यादा पावर्स हैं डेफिनेटली, लेकिन स्टेट के पास भी कुछ पावर्स हैं जो जिनके ऊपर सिर्फ स्टेट कानून बना सकता है। तो चलिए इनको विस्तार से पढ़ते हैं कि भाई कैसे ये सब बनते हैं, यहां पर कैसे लोग जाते हैं। तो ये हमारे सामने है हमारा देश भारत, इंडिया। तो सेंटर का समझने से पहले मैं आपको किसी एक स्टेट का बताना चाहूंगा। जैसे यहां पर राजस्थान को मैंने हाईलाइट किया है, तो भाई ये है राजस्थान यहां पर। तो सेंटर एंड यूनियन मतलब राज्य, स्टेट और यूनियन दोनों लेवल पर तीन पिलर्स हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो भाई सबसे पहले जो स्टेट का Legislature है, जो कानून बनाने वाली टीम है स्टेट की, उसको हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। एक तो लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा, और एक लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद। तो विधान सभा एंड विधान परिषद, आप इनको ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। अब यहां पर एक कुछ देर के लिए आप लेजिस्लेटिव काउंसिल को भूल जाइएगा, आगे आने वाले video के अंदर मैं इसको डिटेल में बताने वाला हूं, ठीक है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर लोग कहां से आते हैं ये देखते हैं हम सबसे पहले। तो भाई सबसे पहले किया क्या जाता है, राजस्थान को कई हिस्सों में बांटा जाता है। ऑफ कोर्स पॉपुलेशन के बेस पर इसको बांटा जाता है। तो ओवरऑल कितने हिस्सों में बांटा जाता है पता है? राजस्थान को टोटल दो सौ हिस्सों में बांटा जाता है, ऐसे ऐसे दो सौ एरियाज में। तो मान लो हर एक एरिया पर तीन पॉलिटिकल पार्टी हैं राजस्थान के अंदर, और हर एक एरिया के अंदर ए, बी और सी तीनों अपने कैंडिडेट को खड़ा कर रही है, ठीक है। तो टोटल दो सौ कैंडिडेट जीतेंगे, एक इलाके में से सिर्फ एक ही बंदा जीतेगा, सीधी सी बात है। तो भाई मान लो दो सौ में से एक सौ पच्चीस सीट ए जीत गई, then जो पचहत्तर है उनमें से बची हुई पचास बी जीत गई और पच्चीस सी जीत गई, ठीक है, टोटल दो सौ सीट। तो अब क्या होगा, जो राजस्थान की लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें दो सौ इंसान बैठेंगे, मतलब ये सारे जाकर बैठेंगे। ये नहीं है कि जो पार्टी हार गई उनके इंसान नहीं बैठेंगे, उनके लोग नहीं बैठेंगे, वे भी बैठेंगे, क्योंकि कुछ लोगों, कुछ इलाके के लोगों ने उनको भी चूज किया है। लेकिन जो सबसे मेजोरिटी वाली पार्टी है, जो पचास परसेंट प्लस वन, आधे से ज्यादा जो सीट लेके आई है, वो गवर्नमेंट बनाएगी, ठीक है। अब वो गवर्नमेंट बनाएगी मतलब कि सी एम भी उनका होगा। अब सी एम की बात आ गई है चीफ मिनिस्टर की, तो अब हम executive की तरफ चलते हैं। तो भाई executive के अंदर पता है कौन कौन होते हैं? सी एम होता है एक तो। सी एम मतलब कि ये जो सबसे ज्यादा सीट जिस पार्टी ने जीती है, ये अपना एक person as a C M choose कर सकते हैं, कोई भी जो इनकी पार्टी में इनको लगता है कि सी एम बनना चाहिए, मुख्यमंत्री। और अब सी एम क्या करेगा, जो भी इनकी पार्टी का सी एम है वो अपनी पार्टी में से कई लोगों को चूज करेगा, because भाई एकला सी एम भी तो इतना काम नहीं कर सकता, कई लोगों को चूज करेगा, किसी को ऑयल मिनिस्टर बना देगा, किसी को एजुकेशन मिनिस्टर बना देगा, समझ रहे हो, ऐसे ऐसे करके कई मिनिस्टर्स बनाएगा वो। तो उन सभी मिनिस्टर्स को जो भी उसने चूज किए हैं उनको बोलते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। कई सारे मिनिस्टर्स का ग्रुप है ये। तो अब क्या होगा, कोई भी कानून बनाना है तो उसे बनाएंगे लेजिस्लेटिव असेंबली वाले, उस कानून को अच्छी तरह से लागू करेंगे executive वाले, और कोई कानून गलत ना बना दिया हो या फिर अच्छी तरह से लागू ना किया गया हो उसे देखने के लिए है जी judiciary वाले, जो कि अलग से हैं, ठीक है, इनके ऊपर कोई भी दबाव नहीं डाल सकता। तो ये सिंपल सी स्टेट की बात है। अब हम चलते हैं जी सेंटर की तरफ कि भाई भारत में कैसे सरकार बनती है। तो देखिए ये पूरा भारत है, जैसे कि हमने स्टेट को कई हिस्सों में डिवाइड किया था, ऐसे ही पूरी इंडिया को ठीक है, जिन भी हिस्सों में हम डिवाइड करेंगे इनको बोलते हैं लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज। और टोटल कितने हिस्सों में डिवाइड किया जाता है यह भी बता देता हूं। तो भाई पूरे इंडिया को पाँच सौ तैंतालीस हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा और साथ में दो लोग और होंगे जो कि एंग्लो इंडियन होंगे जिनको प्रेसिडेंट नियुक्त करेगा। ठीक है, तो पाँच सौ तैंतालीस बंदे यहां से पाँच सौ तैंतालीस इलाकों में इसे बांटा जाएगा। और फिर से हम अज्यूम कर लेते हैं कि भाई तीन पार्टीज हैं, ए बी एंड सी। ठीक है, तो मान लिया कि भाई तीन सौ सीट पार्टी ए जीत गई, दो सौ सीट पार्टी बी जीत गई और तैंतालीस सीट्स पार्टी सी जीत गई। ठीक है, हम ऐसा अज्यूम कर लेते हैं। तो अब क्या होगा, पूरे इंडिया के अंदर देखिएगा, यहां से जो पाँच सौ तैंतालीस लोग हैं ना, यहां से जितने भी पाँच सौ तैंतालीस लोग हैं ये ऊपर जाके, because union के भी ऐसे ही हाउस हैं जैसे state के हैं, तो ये ऊपर जाके इस हाउस के अंदर बैठ जाएंगे। पाँच सौ तैंतालीस प्लस टू जिनको प्रेसिडेंट नियुक्त करेगा, टोटल पाँच सौ पैंतालीस। और इसको बोला जाता है जी लोकसभा। लोकसभा क्यों बोला जाता है? लोक मतलब कि पीपल, लोगों की सभा, because यहां से जो भी इंसान चूज किए जाएंगे वो लोगों ने चूज किए हैं, तो इसको हाउस ऑफ पीपल भी बोला जाता है। अब इसे नेक्स्ट जो हाउस है वो है जी राज्यसभा। तो अब इसको राज्यसभा के लोग कहां से आएंगे? राज्यसभा के अंदर टोटल दो सौ पचास आदमी होते हैं, उनमें से दो सौ अड़तीस तो चूज किए जाएंगे। कहां से चूज किए जाएंगे? अब इस बात को ध्यान से सुनिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। अब मैं एग्जांपल ले रहा हूं राजस्थान का। जैसे कि राजस्थान के अंदर राज्यसभा की दस सीट हैं, तो राजस्थान ये जो दो सौ इंसान हैं जो यहां लेजिस्लेटिव असेंबली में हैं, यहां से ये दस लोगों को चूज कर कर, इन दो सौ में से नहीं, अलग से दस लोगों को चूज करके जो भी इनकी मर्जी के हैं, जो इनको लगता है, उनको राज्यसभा में भेज देंगे। तो ऐसा सिर्फ राजस्थान तो है नहीं इंडिया के अंदर, कई सारे स्टेट्स हैं। तो ऐसे ही सारे स्टेट्स उनकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग कई सारे लोगों को यहां पर भेज देंगे, तो टोटल दो सौ अड़तीस लोग हो जाएंगे पूरे देश में से। और बारह आदमी प्रेसिडेंट नॉमिनेट कर देगा, प्रेसिडेंट छांट लेगा बारह आदमियों को जिनको एक्सपीरियंस है अलग अलग फील्ड में। ठीक है, तो भाई ये जो ऊपर ये जो इकट्ठे हो गए इसको हम पार्लियामेंट बोलते हैं, जो भी कानून बनाती है उस बॉडी को। ठीक है, पार्लियामेंट, ये पार्लियामेंट के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गए, एम पी जिनको बोला जाता है, ये सारे लोकसभा वाले भी राज्यसभा वाले भी। और इसी तरह से नीचे जो है इसको लेजिस्लेटिव असेंबली, ये जो भी लेजिस्लेटिव असेंबली में चुने गए हैं उनको एम एल ए बोलते हैं, आपने सुना होगा। ठीक है, और एम एल सी बोलते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। अब चलिए अभी executive की तरफ चलते हैं।
तो executive के अंदर सबसे पहले होंगे प्रेसिडेंट, भारत के प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट को कौन चूज करता है, तो चलिए ये भी बता देता हूं। तो हमारे सामने ये बताइए, टोटल पार्लियामेंट के अंदर कितने हाउस हो गए? सेंटर के ऊपर तो दो हो गए, लोकसभा और राज्यसभा, और स्टेट के अंदर कई सारे हाउस हो गए। ये तो सिर्फ राजस्थान के अंदर है ना दो, इनके अलावा हर एक स्टेट में है। तो भाई वो सारे मिलकर, वो सारे जने मिलकर प्रेसिडेंट किसी भी एक पर्सन को, जिन जिन लोगों ने भी अप्लाई किया है उनमें से किसी एक को प्रेसिडेंट चूज कर लेंगे। सिमिलरली वाइस प्रेसिडेंट चूज कर लेंगे। काफी डिटेल में मैं बाद में जाऊंगा, अभी मोटा मोटा समझा देता हूं, ठीक है। और जिस भी पार्टी ने, जैसे कि यहां पर पार्टी ए ने सबसे ज्यादा सीट चूज की है, जिस भी पार्टी ने सबसे ज्यादा सीट हासिल की है, सबसे ज्यादा वोट जीते हैं, वो पार्टी अपने में से एक पर्सन को बना देगी जी प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। वो इंसान क्या बन जाएगा? Prime minister. और प्राइम मिनिस्टर क्या करेगा, जो भी ये तीन सौ इंसान हैं इनमें से कई लोगों को, जो भी उसकी पार्टी के पर्सन है, कई लोगों को अलग अलग मिनिस्ट्रीज दे देगा, जो कि है जी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जिनका पूरा दायित्व होगा कि जो भी फील्ड उनको दिया गया है उसके अंदर वो अच्छे से काम करें। तो ये पार्लियामेंट के अंदर रूल बनाएंगे जैसे स्टेट के अंदर हुआ था, और ये जो executive वाले हैं ये सारे एग्जीक्यूट करेंगे, लागू करेंगे अच्छी तरह से। और judiciary क्या करेगा? judiciary इनके ऊपर नजर रखेगा बस, ठीक है, इनके ऊपर कि भाई कैसे काम कर रहे हैं, कोई गलत काम तो नहीं हो रहा। तो judiciary को कोई भी टच नहीं कर सकता, अलग है और इंटीग्रेटेड है। तो judiciary के अंदर क्या क्या आता है, और हाँ एक और बात मैं बताना भूल गया कि भाई जैसे कि सेंटर के अंदर प्रेसिडेंट होता है, ऐसे ही स्टेट के अंदर गवर्नर होता है। क्योंकि अब एक बात बताओ, जो स्टेट है उसके अंदर ये जितने भी इंसान हैं ये सारे तो स्टेट से आ गए, सी एम भी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी, लेजिस्लेटिव असेंबली भी, एल सी भी। तो अब सेंटर को कैसे पता चलेगा कि भाई स्टेट कोई गलत काम नहीं कर रहा? तो प्रेसिडेंट क्या करेगा, हर एक स्टेट के लिए गवर्नर चूज करेगा, जो भी जो कि स्टेट की executive के अंदर आएगा, गवर्नर जिसको प्रेसिडेंट ने चूज किया। तो क्लियर है ये सब। अब आते हैं judiciary की तरफ। तो भाई judiciary के अंदर सबसे ऊपर होगा Supreme Court, Supreme Court of India, then उसके बाद होगा जी हाई कोर्ट। हाई कोर्ट हर एक स्टेट के अंदर एक है लगभग, कभी कभी दो स्टेट का एक हाई कोर्ट भी बना देते हैं, और उसके नीचे होगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। लेकिन कभी भी भूल के ये मत सोचना कि भाई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट स्टेट गवर्नमेंट से छोटा है, नहीं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो या इसके अलावा और जो judiciary बॉडीज है, कोई भी इनसे छोटा नहीं है, ये इन सबसे इंडिपेंडेंट है, अलग हैं, और कोई भी गलत कानून बनाया तो यही हमारी रक्षा करेंगे।
तो यार मुझे लगता है कि डेफिनेटली आपको ये video पसंद आई होगी, और अगर आपको ये video पसंद आई है, अच्छी इंफॉर्मेशन लगी है, तो यार इसे तुरंत लाइक कर दीजिएगा। अभी अच्छा लगता है जब लोग लाइक करते हैं। और अगर नए पर्सन है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, ताकि आपको नई वीडियोस मिलती रहे। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर जिनके साथ आप ये इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं, टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, अपनी फेसबुक वाल के अंदर। ठीक है, फिर से मिलता हूं आपको अपनी अगली video में। तब तक के लिए खुश रहिए, हंसते रहिए। Bye bye, take care.